एशियाई देशों में विकास का प्रतीक जापान कोविड-19 दौर में भी मॉडल बनकर उभरा है। एशिया और दुनिया के बाकी देशों के मुकाबले जापान ने कोरोना संक्रमण पर बखूबी काबू किया, वो भी सख्त लॉकडाउन, पाबंदी और पेनल्टी लगाए बिना। जापान ने कैसे किया ये कमाल और भारत समेत बाकी देश उससे क्या सबक सीख सकते हैं? कवर स्टोरी में आज इसी की बात। जापान उस चीन का पड़ोसी है जहां से कोविड-19 महामारी की शुरुआत हुई थी। जापान में बड़ी आबादी बुजुर्गों की है जिन्हें कोरोना संक्रमण से सबसे ज्यादा खतरा बताया जाता है। यानी जापान खतरे के लिहाज से संवेदनशील था, लेकिन अब तक इसने महामारी का मुकाबला प्रभावी तरीके से किया है। आंकड़ों की अगर बात की जाए यहाँ पर तो जापान की आबादी दुनिया की कुल आबादी के एक दशमलव छह फीसदी है, लेकिन यहाँ दुनिया के कुल संक्रमण के मामलों में से सिर्फ शून्य दशमलव एक सात फीसदी मामले हैं। जापान में अब तक संक्रमण के बीस हजार उनचास मामले सामने आए हैं और नौ सौ उन्यासी लोगों की मौत हुई है। टोक्यो की तस्वीर दिखा रही है कि कुछ दुकानें दोबारा खुल गई हैं, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का सख्ती से पालन किया जा रहा है। और यहाँ ये देखना भी दिलचस्प है कि जापान में ये महामारी की शुरुआत आखिर हुई कैसे थी। जापान में पहला केस जनवरी में आया था। संक्रमित व्यक्ति चीन के वुहान से लौटा था, जहां से कोरोना की शुरुआत हुई थी। संक्रमण से पहली मौत फरवरी के महीने में हुई थी और फिर उसके बाद अप्रैल में प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने आपातकाल की घोषणा कर दी। उन्होंने स्थानीय सरकारों से लोगों से घरों में रहने का आग्रह करने को कहा और उसके एक महीने बाद संक्रमण की दर काफी घट गई, तो कई जिलों से इमरजेंसी को भी हटा लिया गया था। दुनिया में भारत समेत कई ऐसे देश हैं जिन्होंने कोरोना वायरस संक्रमण रोकने के लिए जापान से ज्यादा सख्त फैसले लागू किए, लेकिन कामयाबी उतनी नहीं मिल पाई। ऐसे में सवाल उठता है कि जापान संक्रमण पर प्रभावी रोक लगाने में कैसे कामयाब हुआ। जवाब दे रहे हैं टोक्यो में मौजूद बीबीसी संवाददाता रूपर्ट विंगफील्ड।
And infections did start to go up in March and April here, and they had to order a state of emergency.
मार्च और अप्रैल में संक्रमण के मामले बढ़ने लगे और यहाँ आपातकाल लगा दिया गया।
But it wasn't a severe lockdown.
यह सख्त लॉकडाउन नहीं था।
People were just asked to stay at home, asked uh, not to go out in public.
लोगों को सिर्फ घर पर रहने के लिए कहा गया। उन्हें सार्वजनिक जगहों पर जाने से मना किया गया।
There was no penalty if you, if you, if you did so.
ऐसा करने वालों पर कोई पेनल्टी नहीं थी।
But two things happened. One is they seem to have got the timing right.
लेकिन दो बातें हुई। पहली तो ये कि सरकार के फैसले की टाइमिंग सही थी।
They ordered that, they, they asked people to stay at home at exactly the right moment before there was an exponential growth in infections.
संक्रमण के बेतहाशा बढ़ने के पहले लोगों से घर पर रहने को कहा गया।
And the second and maybe even more surprising factor is that Japanese people just did what they were told.
अच्छी बात यह भी रही कि जापान के लोगों ने वही किया जो उनसे कहा गया।
Japanese people were really, really good at obeying the rules.
जापान के लोग नियम का पालन करते हैं, बल्कि कई बार एक दो कदम आगे निकल जाते हैं।
In fact, maybe going beyond obeying the rules.
जापान ने लॉकडाउन नहीं लगाया, लेकिन नतीजे लॉकडाउन वाले मिले।
Japan didn't order a lockdown, but it got the effects of a lockdown and infection rates dropped dramatically after the state of emergency was declared.
आपातकाल लागू किए जाने के बाद संक्रमण दर तेजी से घटी। अब आपातकाल हटा लिया गया है और लोग बाहर निकलने लगे हैं।
Now it's been lifted, people are out and about again, infection rates are rising again.
संक्रमण की दर दोबारा बढ़ रही है। अब नए उपाय लागू करने की जरूरत बताई जा रही है।
There's now talk of new measures needing to come in.
लेकिन अगर संक्रमण घटाने में जापान की कामयाबी का श्रेय किसी एक बात को देना हो तो वो जापान के आम लोगों के बर्ताव को दिया जाएगा।
But if there's any one thing that Japan's success is down to, it is to the behavior of ordinary Japanese people.
और भारतीय मूल की नूपुर तिवारी बीते 18 सालों से जापान की राजधानी टोक्यो में रहती हैं। नूपुर वहां योग सिखाती हैं। नूपुर उन कारणों के बारे में बता रही हैं जिनकी वजह से जापान कोविड 19 महामारी को काबू में रख सका और एक मॉडल बन गया।
नंबर वन है कि ये लोग जापानीज़ लोग होते हैं बहुत लॉ अबाइड, जिसमें इमरजेंसी लगाया गया था मई में और ट्वेंटी फिफ्थ मई में उसको पूरी तरह उठाया गया। मई में जो इमरजेंसी था वो लॉकडाउन नहीं था, उसमें किसी को फोर्स नहीं किया गया था घर में रहने के लिए। लोग पूरी तरह अपने मर्जी से घर में रहे और ऑफिस क्लोज रहे, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन ऐसे ही चलते रहे, एम्प्टी रहे, लोग घर से काम करते रहे और लोग घर में रहे। जो सुपरमार्केट है ऐसे ही ऑपरेट करते रहे। सुपरमार्केट में पूरी तरह मार्क कर दिया गया था कि कैसे डिस्टेंसिंग रख के चीज़ें खरीदना है। नंबर टू जो है वो है इनके इम्यूनिटी सिस्टम। जो जापानीज़ खाना है वो बहुत ही हेल्दी होते हैं, जो इसलिए बचपन से ये खाना खाने के बाद इनके इम्यूनिटी सिस्टम ऑलरेडी बिल्डअप हो जाता है। इसको कोरोना से जूझने के लिए बहुत हेल्प किया है। नंबर थ्री जो है उनका मास्क कल्चर। जापानीज़ जो होता है ये कोरोना के लिए नहीं, ये हर रोज़ चाहे आपके थोड़ा सा जुकाम हो जाए, थोड़ा सा खा-, खांसी हो जाए, लोगों को इन्फेक्ट नहीं करना चाहते, इन्फेक्शन नहीं देना चाहते, इसलिए मास्क पहन के बाहर जाते हैं। नंबर फोर जो है वो है इनके सैनिटाइजेशन। जो सैनिटाइज़र जो हर पूरे दुनिया यूज़ कर रहा है, ये लोग हर रोज़ करते हैं, चाहे वो किंडरगार्टन में हो, चाहे वो कॉर्पोरेट में हो या घर में हो। और नंबर फाइव जो है इनके कल्चर। बाकी देश जैसे किस करना, हग करना, जैसे ग्रीट होते हैं, जापानीज़ ऐसे ग्रीट नहीं करते, इनमें सर झुका के ग्रीट होता है, इसमें पूरी तरह सोशल डिस्टेंसिंग हो ही जाता है। नंबर सिक्स सबसे इम्पॉर्टेंट है, वो है टीम स्पिरिट, यूनिटी और पेट्रियटिज्म। चाहे वो 2011 का सुनामी हो या आज का कोरोना, पूरे जापान एक हो जाते हैं किसी भी समस्या के, समस्या से जूझने के लिए। ये यूनिटी पूरे जब जापानीज संस्कृति को और संस्कृति से अलग बनाता है।
और अब दुनिया भर का कोरोना अपडेट जान लेते हैं। दुनिया भर में कोविड 19 संक्रमण के मामले बढ़कर एक करोड़ सोलह लाख से ज्यादा हो गए हैं। अब तक पाँच लाख अड़तीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। भारत की बात करें तो बीते 24 घंटे में बाईस हजार दो सौ बावन नए केस सामने आए हैं और चार सौ सड़सठ लोगों की मौत हुई है। देश में संक्रमण के कुल मामलों की संख्या सात लाख के पार हो गई है, जबकि मरने वालों की संख्या बीस हजार से ज्यादा हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश भर में चार लाख उनतालीस हजार लोग ठीक भी हो चुके हैं। फिलहाल करीब दो लाख उनसठ हजार एक्टिव केसेस भी हैं।
उधर ब्राजील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो भी कोविड 19 संक्रमित हो गए हैं। उन्होंने चौथी बार टेस्ट कराया था। पहले तीन टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी, लेकिन इस बार वो पॉजिटिव पाए गए हैं। तेज बुखार के बाद उनके फेफड़ों की भी जांच हुई है। बोल्सोनारो के मुताबिक उनके फेफड़े सही काम कर रहे हैं। कोविड 19 मामले और इनसे होने वाली मौतों के मामलों में ब्राजील अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर है। ब्राजील के राष्ट्रपति पर कोविड 19 को गंभीरता से नहीं लेने का आरोप लग, लगता रहा है। शुरुआत में उन्होंने इसे सर्दी जुकाम का मामूली सा एक डिजीज बताया था। दुनिया के दूसरे हिस्सों की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में नए मामले मिलने के बाद लॉकडाउन लगाने की तैयारी है। यहां कल से छह हफ्तों के लिए लॉकडाउन लगाया जाएगा। मेलबर्न विक्टोरिया राज्य की राजधानी और ऑस्ट्रेलिया का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। लॉकडाउन के दौरान लोगों को काम पर जाने, स्कूल, लोगों की देखभाल और ज़रूरी सामान की खरीदारी के लिए बाहर निकलने की इजाज़त होगी। ऑस्ट्रेलिया में अब तक संक्रमण के करीब 8,700 मामले सामने आए हैं और कोरोना वायरस की वजह से 106 लोगों की मौत हो चुकी है। लॉकडाउन के दौरान अगर कोई नियम तोड़ता है तो उस पर जुर्माना लगाया जा सकता है या फिर उसे जेल की सजा भी हो सकती है। लॉकडाउन को लेकर विक्टोरिया राज्य के प्रमुख डैनियल एंड्रयूज क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं।
We have got to find a COVID normal.
हमें कोविड काल में कुछ कायदे मानने होंगे।
And that means you can't pick and choose which rules you follow.
इसका मतलब यह है कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि कुछ ही नियमों को मानें।
You can't let your frustration get the better of you.
आप निराशा को खुद पर हावी नहीं होने दे सकते हैं।
We've all got to do the right thing.
हम सभी को सही कदम उठाने होंगे।
Otherwise, we will not just have tragedy, but we will certainly have a prolonged period of uh, really restrictions.
ऐसा नहीं करने पर हमें न सिर्फ त्रासदी का सामना करना होगा, बल्कि लंबे वक्त तक सख्त पाबंदी भी झेलनी होगी।
ऑस्ट्रेलिया के पड़ोसी देश न्यूजीलैंड में करीब 10 हफ्ते से सामुदायिक संक्रमण का कोई मामला सामने नहीं आया है, लेकिन विदेश से आने वाले नागरिकों को लेकर न्यूजीलैंड आशंकित है। बाहर से आने वालों के लिए 14 दिन क्वारंटीन रहने का नियम बनाया गया है, लेकिन वापस आ रहे लोगों की बढ़ती संख्या को देखते हुए सरकार के इंतजाम कम पड़ रहे हैं। इसे देखते हुए एयर न्यूजीलैंड ने नई बुकिंग पर रोक लगा दी है।